ओम प्रकाश जी राम राम। आज आप गेहूं का खेत में कई करवा जाई रहे हो?
अब राम राम, गेहूं का खेत में अभी पानी फेरी रहा, अभी तो पानी चालू करियो है।
ओम प्रकाश जी, आप जो गेहूं का खेत में पानी फेर रहा हो तो इसे कई वेगा अपना ने?
गेहूं में पानी फेरवाती हमारी जो मिट्टी है जो नरम रहेगा और गीली रहेगा, वहीं थी गेहूं ना जो है गोड़ ये पानी लिया करेगा। गेहूं में गेहूं में पानी फेरवाती गेहूं ना पौधा ना जो है ये कुंचा ज़्यादा फूटेगा और इनकी उम्बी ज़्यादा लेगा और पैदावार ज़्यादा होगा हमारी।
तो ओम प्रकाश जी, आज हमारे ये बताओ कि गेहूं में पानी कस्तर फेरनो है और कतरा कतरा टाइम का में फेरनो है?
गेहूं ने वाया बाद अपना ने जैसे 20 ती 25 दिन ना अंदर पानी देना जो बहुत ज़रूरी है।
ओम प्रकाश जी, जो आपने बताया हमारे कि पहलो पानी 20-25 दिन में देना जरूरी है, अब एक ज पानी है तो 20-25 दिन में देना जरूरी है कि बाद में भी दे सका आपने?
पानी फेरवा को समय योज रे 20-25 दिन अणी बात है क्या कि गेहूं फूटे अच्छा और कुंचा अच्छा बने और यो टाइम रे खास गेहूं की पैदावार बढ़ावा होते। अना दिन में अगर जो पानी नहीं दांगा तो पैदावार बहुत कम होएगा अपनी।
दादा, ये गेहूं में अपना ने कतरा वक्त पानी फेरवा पड़े और दूसरो पानी जो है, पहलो पानी तो आप बता दो कि 20-25 दिन का अंदर है, दूसरो पानी कब फेरांगा अपने?
अपना ने 5 बार तो पानी देना पड़े गेहूं ने, और जो दूसरी दूसरो पानी पानी फेरनो है 40 से 45 दिन में देना बहुत ज़रूरी है।
तो दूसरो पानी है ये 40-45 दिन के अंदर देना क्यों जरूरी है?
40 से 45 दिन में वस्तु रे खास पान के अणिति पोटा पोटे अच्छा आए गेहूँ जो उम्बी निकलना समय रे वाह रे खास। और कहा कि अगर जो नहीं पिलाऊंगा तो उम्बी सही साथ नहीं निकलेगा, पोटे सही नहीं आएगा और पैदावार कम होगा वहीं अपनी। और दूसरी तीसरी पान देनी है जो अपना ने जो बाहर जो उम्बी निकली जाए जिना बाद 70 से 75 दिन ना अंदर देनी जरूरी है।
यो तीसरो पानी जो है तो 70 से 75 दिन का बीच में देना क्यों जरूरी है?
वही टाइम पे फूल आवन मतलब अच्छी उम्बी निकली जाएगा और फूल आएगा अच्छा बढ़िया। और जो चौथी जो चौथी है पान वह 90 से पंचानवे दिन में देनी जरूरी है, वही टाइम पे गेहूँ उत्पत्ति अच्छी होएगा।
या गेहूं में जो आपने बताई चौथी पानत जो है या 90 से पंचानवे दिन, तो यह अतरे दिन में देनी क्यों जरूरी 90 से पंचानवे वच में?
अगर जो 90 से पंचानवे दिन में नहीं पावांगा अपने तो इन पे दाना बनना शुरू हो जाए। अगर जो वही टाइम पे नहीं पिलाओ दानों बारीक रहेगा और कमज़ोर रहेगा वो।